नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी और जैसे कि आज हम जानने वाले हैं एक और नए virus के बारे में। मैं अभी भी आपसे बात करती हूँ, कोविड फ़िलहाल अभी भी भारत में है, व्यापक तौर से ख़त्म नहीं हुआ है, इसलिए आज से ही वापस से अपनी आदतें वापस बना लें हैंड वॉश करने की, सैनिटाइजेशन करने की, भले ही मास्किंग अभी ना करें बट हैंड वॉश हमेशा करते रहना चाहिए, क्योंकि एक नया virus फिर से आ चुका है जिसका नाम है marburg virus. अब ये रवांडा को पूरी तरह से इसने हिला के रख दिया है। क्या है ये virus, किस प्रकार से ये घातक हो रहा है, कहाँ कहाँ पाया जाता है, इसके लक्षण क्या है और सरकार क्या कर रही है इसे जूझने के लिए, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। तो हाल ही में रवांडा में घातक marburg virus के कारण अब तक 12 लोगों की जानें जा चुकी है। रवांडा एक कंट्री है साउथ अफ्रीका में, माफ़ कीजिएगा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में। और ये एक्चुअली अगर हम बात करें रवांडा की तो रवांडा जैसी कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ से बहुत सारे वायरसेस उत्पन्न हो रहे हैं, तो इसलिए हमेशा याद रखिए ज़्यादातर बीमारियाँ अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से आ रही हैं। तो यहाँ पे रवांडा रवांडा अपनी सीमा साझा करता है तंजानिया से, बुरुंदी से और साथ ही साथ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो से और युगांडा से भी। रवांडा का जो कैपिटल है वो है किगाली। आप इसी के नाम पे पढ़ते होंगे किगाली, किगाली संशोधन, जो कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हुआ है और ये ओजोन से संबंधित, क्योंकि यहीं पे साइन हुआ था प्रोटोकॉल, इसीलिए इसको किगाली संशोधन या किगाली प्रोटोकॉल या अमेंडमेंट कहा जाता है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का ही संशोधन किगाली था, 2016 में साइन हुआ था। और ये अग्रीमेंट चाहता है कि जैसे ही हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में देखा कि ओजोन का क्षरण हो रहा है और उसके लिए हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन की थी ताकि सीएफसी को हटाया जा सके और इसके अलावा हम कोई सब्सटीट्यूट गैस जैसे कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का इस्तेमाल कर सकते हैं, एचएफसी। तो एचएफसी का यूज़ करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट माना गया है एज अ सब्सटीट्यूट। तो यहाँ पे अगर हम देखें एचएफसी को, तो एचएफसी बेसिकली ऐसी गैस है जो सब्सटीट्यूट तो ठीक तरह से काम कर रही है, रेफ्रिजरेटर्स, एयर कंडीशनर्स में यूज़ करते हैं, पर ये अभी भी एक ग्रीन हाउस गैस है। तो किगाली संशोधन यहीं से आया है। पिछले महीने के अंत में पूर्वी अफ्रीकी देश में पहला मार्बर्ग मामला सामने आने के बाद कम से कम 46 लोग संक्रमित हो चुके हैं और 12 लोगों को marburg virus की वजह से अपनी जान गंवानी पड़ी। 80% संक्रमण चिकित्सा कर्मियों में है। साथ ही साथ 13 मिलियन से अधिक की आबादी के लिए मात्र 1500 डॉक्टरों वाले देश में इस प्रकोप से स्वास्थ्य सेवा प्रणाली पर बहुत अधिक असर पड़ रहा है। इसके अलावा आउटब्रेक आप अगर जानना चाहते हैं मार्बर्ग का इससे पहले और कहाँ कहाँ हुआ है, आउटब्रेक 1967 जर्मनी सर्बिया में हुआ था, तब 31 केस आए थे और 7 मृत्यु हुई थी। 1998-2000 में ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में हुआ। साथ ही साथ ये अफ्रीका के गिनी एरिया में भी एक केस आया था जिसमें से एक डेथ हो गई थी 2021 में।
2004-5 में ये अंगोला में आया, यहाँ पे केसेस दो सौ बावन थे जिसमें से 227 डेथ हो चुकी थी। 1975 में साउथ अफ्रीका में था, तीन केस थे और यहाँ पे फेटलिटी रेट 100% था, यानी कि तीनों की मृत्यु हो गई थी। इसके अलावा तंजानिया, कीनिया, युगांडा, इसके अलावा केनिया, मतलब यहाँ पे मृत्यु होती ही रही है। पर आपको ये याद रखना है, सबसे पहले इसका आउटब्रेक कहाँ हुआ था? 1967 में हुआ था, जर्मनी और सर्बिया में। इसके अलावा मार्बर्ग मनुष्यों के लिए ज्ञात सबसे घातक रोगजनों में से एक है। इसके मामले में मृत्यु दर पिछले प्रकोपों से 24% से बढ़ के 88% हो चुकी है। यह virus के प्रकार और मामले के प्रबंधन पर भी निर्भर करता है। पहला प्रकोप उन्नीस सौ सड़सठ में जर्मनी के मार्बर्ग में हुआ था, तभी से इसका नाम marburg virus पड़ा है। इसके प्रकोपों की रिपोर्ट ज़्यादातर अफ्रीका में ही हो रही है। उसके बाद इबोला की तरह ही, इबोला क्योंकि अभी फाइनली एक एंडेमिक डिजीज़ है, यानी कि ये पर्टिकुलरली एक क्षेत्र में ही पाया जाता है। एंडेमिक मतलब कोई भी बीमारी अगर एक क्षेत्र तक ही संकीर्ण रूप से पाई जाती है उसे एंडेमिक कहते हैं। इबोला की तरह ही मार्बर्ग भी फिलोवायरस परिवार से संबंधित है, इसको याद रखिएगा। दोनों रोग जनक चिकित्सकीय रूप से समान हैं और हालांकि दुर्लभ हैं, लेकिन उच्च मृत्यु दर वाले प्रकोप का कारण भी बन सकते हैं। किस प्रकार से ये ट्रांसफ़र होते हैं ह्यूमंस में? देखो, डायरेक्ट कांटेक्ट ट्रांसमिशन अगर हो जाए दो बैट्स के बीच में, सेक्सुअल ट्रांसमिशन या फिर एक दूसरे को काटने से भी होता है बैट्स में। उसके बाद यहाँ पे कोई व्यक्ति अगर बैट यानी कि चमगादड़ के यूरिन, सलाइवा, फीसिस या उससे कंटेमिनेटेड कोई फ्रूट खा लेता है तो उस ह्यूमन बीइंग में हो सकता है। और फिर ह्यूमन टू ह्यूमन ये पॉसिबल होता है कि थोड़ा बहुत पॉसिबिलिटी है कि ये आसपास छींकने या खांसने से भी हो जाए। ज़्यादातर ये डायरेक्ट कांटेक्ट से होता है अगर आप बॉडीली फ्लूइड के कांटेक्ट में आ गए, जैसे कि ब्लड, सीमन। इसके अलावा यहाँ पे बैट से ये एनिमल्स, नॉन ह्यूमंस, प्राइमेट्स में भी फैल सकता है, डायरेक्ट कांटेक्ट ये फ्रूट से हो सकता है। इसके बाद दोनों के बीच में अगर डायरेक्ट कांटेक्ट हुआ किसी न किसी प्रकार का, या फिर अगर एयर के थ्रू हुआ, तब भी ये virus संक्रमित कर सकता है। फिर उसके बाद ये बंदरों से इंसानों में भी आ सकता है और फिर इंसानों से बंदरों में भी आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा ये बहुत परेशान करने वाली डिजीज़ है क्योंकि इसमें सिर्फ आपके लंग्स नहीं बल्कि आपकी स्प्लीन, किडनी सब कुछ इफेक्ट होते हैं। शुरुआत में मानव एमवीडी संक्रमण लंबे समय तक खदानों की गुफाओं में रहने के कारण होता था, जहां रूसेटस चमगादड़ों यानी कि रोसेटस बैट की कॉलोनीज हुआ करती थी। सबसे खास मिस्र के फ्रूट चमगादड़ होते थे। इसके बाद हालांकि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानबर्ग मान मार्बर्ग मानव से मानव संक्रमण के माध्यम से ही से भी फैलता है या संक्रमित लोगों के रक्त और अन्य शारीरिक तरल पदार्थों के संपर्क के माध्यम से फैलता है और अप्रत्यक्ष रूप से इन तरल पदार्थों से दूषित बिस्तर, कपड़े आदि जैसी सतहों और सामग्रियों के माध्यम से भी फैलता है।
एमवीडी के पुष्ट या संदिग्ध मामले का उपचार करने वाले चिकित्सीय कर्मचारी प्रायः प्रकोप के दौरान संक्रमित हो जाते हैं, विशेषकर तब जब संक्रमण नियंत्रण करने की वो कोशिश कर रहे होते हैं। marburg virus के सिम्टम्स देख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन इससे भी बन सकता है, और as a citizen you should know कि marburg virus से प्रॉब्लम्स क्या-क्या हो सकती हैं। वन टू थ्री डेज में high fever, headache, muscle pain, cramps, chills आ सकते हैं। थ्री टू सेवन में पेट में दर्द शुरू हो जाना, क्रैम्प्स पड़ना, डायरिया होना, नोजिया, वॉमिटिंग, बहुत ज़्यादा थकान होना, ड्रॉन आइज होना, यानी कि बहुत नीचे ड्रूपिंग आइज हो, साथ ही साथ एक्सप्रेशनलेस फेस हो जाए, नॉन इची मैक्यूलोपैपुलर रैश बन जाए। पाँच से सात दिन में हैमरेज जैसी फीलिंग्स आ सकती है, जिसमें वैजाइना से ब्लोडिंग, ब्लोट, ब्लीडिंग हो सकती है, नोज से ब्लीडिंग होती है। पेशेंट्स अपने यूरिन में, फीसीज में भी ब्लड देख सकते हैं। एट टू नाइन डेज या उससे ऊपर हो जाए तो multiple organ failure, central nervous system खराब हो सकता है, अग्रेशन हो सकता है, इरिटेबिलिटी हो सकती है और फिर डेथ भी हो सकती है। तो एक से लेके नौ दिन तक मतलब ये विंडो होती है इस virus के काम करने की। और अगर बात करते हैं ये बॉडी को किस प्रकार से अटैक करती है, सिम्टम्स कभी-कभी इक्कीस दिन के बाद अपीयर होते हैं। इसके बाद virus एक किडनी और स्प्लीन को सबसे ज़्यादा अटैक करता है और उसके बाद यहाँ पे क्लॉटिंग हो जाती है, साथ ही साथ आपके ऑर्गन्स में सूजन आ जाती है। सिम्टम्स ये सिंपल कोल्ड से लेके हैमरेज तक ले जा सकते हैं आपको। और पचास प्रतिशत एवरेज डेथ रेट है इसका, अभी अट्ठासी परसेंट हो गया है। संक्रमण और लक्षणों की शुरुआत के बीच का अंतराल दो से इक्कीस दिनों तक है और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार शुरुआती लक्षणों में तेज बुखार, सिरदर्द, मांसपेशियों में दर्द शामिल है। इसके बाद कई रोगियों में रक्तस्रावी लक्षण विकसित होते हैं। अक्सर पाचन तंत्र, नाक, मसूड़े सहित कई जगहों पर रक्तस्राव के कारण अधिकांश एमवीडी की मृत्यु भी हो जाती है। घातक मामलों में मृत्यु लक्षणों के शुरू होने से आठ से नौ दिन बाद ही आमतौर पर गंभीर रक्त की हानि और सदमे के कारण बनते हैं। अमेरिकी health agency Centers for Disease Control and Prevention के मुताबिक संक्रमित मरीज की त्वचा पर बिना खुजली वाला रैश भी हो सकता है। आमतौर पर बीमारी के पांचवें दिन ही आता है, पेट और पीठ और सीने में उभरता है। इस virus के लिए हमारे पास कोई वैक्सीन या एंटीवायरल मेडिसिन नहीं है। जो भी मेडिसिन है ये बस पेलिएटिव केयर के लिए, यानी कि हम सिम्टम्स को ट्रीट कर सकते हैं। मरीज की ज़रूरी देखभाल और शारीरिक को हाइड्रेटेड रख के किया जा सकता है, यानी कि पानी खूब पिलाना होता है। marburg virus से बचने के केवल दो ही रास्ते हैं, एक तो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, यानी कि देखना कि अगर किसी कोई संक्रमित व्यक्ति है वो कितने लोगों के साथ बैठा उठा है, बेसिकली किसके साथ कॉन्टैक्ट में रहा है। उसके बाद संदिग्ध लोगों को आइसोलेट करना। कुछ उपचारों पर अभी भी काम चल रहा है। रवांडा के स्वास्थ्य मंत्री सबिन नंसिजीमा ने कहा है कि देश प्रायोगिक वैक्सीन और उपचार की तलाश भी कर रहा है, जिसमें भारत भी एक बहुत बड़ा रोल निभा सकता है।
उम्मीद ये भी है कि इस प्रकोप को उम्मीदवार दवाओं और शॉट्स के साथ संबोधित किया जा सकता है, जो कि प्री क्लिनिकल या क्लिनिकल ट्रायल चरणों में है। अमेरिका स्थित सबीन वैक्सीन इंस्टीट्यूट ने रवांडा को अपने प्रायोगिक मार्बर्ग वैक्सीन की 700 खुराकें प्रदान की हैं, जिन्हें फ्रंटलाइन पर स्वास्थ्य पेशेवरों को दिया जा रहा है। अब इससे संबंधित हम एक क्वेश्चन देख लेते हैं। marburg virus के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। marburg virus रोग एमवीडी के मामले में मृत्यु दर पिछले प्रकोपों प्रकोपों में 24 प्रतिशत से 88 प्रतिशत तक हो चुकी है। इसका पहला प्रकोप उन्नीस सौ सड़सठ में जर्मनी के मार्बर्ग में हुआ था। तो आपको बताना होगा उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है। केवल एक सत्य है, केवल दो, या दोनों सही है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। इसका कमेंट करके हमें आंसर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।